नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश से मिलते हुए प्रदेश उत्तराखंड में भी राजनीतिक गतिविधियां चुनावों को लेकर तेज़ी से चल रही हैं और आप सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के साथ साथ उत्तराखंड में भी विधानसभा के चुनाव अगले साल के शुरुआत में 2022 की शुरुआत में ड्यू हैं। यहाँ पर एक गजब का खेल शुरू हुआ है, उसके एमएलए को तोड़ना, उसके एमएलए को तोड़ना, और ये दोनों तरफ से अब शुरू हो गया है। अब तक ये हो रहा था कि BJP कांग्रेस के एमएलए तोड़ रही थी, क्योंकि यहाँ BJP और कांग्रेस में आमने सामने की टक्कर है। लेकिन अब एक दूसरा क्रम शुरू हुआ है। अब कांग्रेस ने BJP के एमएलए तोड़ने शुरू किए हैं और BJP के जिस एमएलए को या जिस एमएलए युगल को, डुओ को BJP ने, कांग्रेस ने तोड़ा है, वो बहुत महत्वपूर्ण है। उत्तराखंड की पुष्कर सिंह धामी की जो नई सरकार है उसमें परिवहन मंत्री यशपाल आर्य और उनके बेटे संजीव आर्य, दोनों ही एमएलए, दोनों को कांग्रेस ने तोड़ लिया है और दोनों ने ही कांग्रेस ज्वाइन कर ली है। दोनों के कांग्रेस ज्वाइन करने के साथ साथ एक और भी बड़ा जो राजनीतिक इम्पैक्ट इस स्टेट में देखने को मिलेगा वो ये है कि यशपाल आर्य एक बड़ा दलित चेहरा थे। यहाँ पर दलित नेता के रूप में उनकी पहचान है। उधम सिंह नगर, नैनीताल, ये जो इलाका है इसमें अच्छा खासा प्रभाव है उनका। और दोनों पिता पुत्र आसपास की जो कॉन्स्टिट्यूंसी हैं वो बाजपुर से विधायक हैं यशपाल आर्य और उनके बेटे नैनीताल कॉन्स्टिट्यूंसी से विधायक हैं। तो दोनों मिलती हुई कॉन्स्टिट्यूंसी हैं, आसपास के नैनीताल, उधम सिंह नगर सब मिलता हुआ इलाका है। और कुमायूं और तराई का जो इलाका है इसमें उत्तराखंड में, उसमें दलित वोट भी काफ़ी भारी संख्या में है। और साथ ही साथ इस इलाके में किसान आंदोलन का भी प्रभाव देखने को मिल रहा है। जैसे कि बाजपुर सीट, जहां से यशपाल आर्य विधायक हैं, वहां पर किसान आंदोलन का उत्तराखंड का एक तरह से वो सेंटर है। वहां पर कई आंदोलन हो चुके हैं। जो खटीमा का इलाका है वहां पर किसान आंदोलन के समर्थन में कई बड़े बड़े कार्यक्रम हो चुके हैं। तो इस बेल्ट में थोड़ा सा मुझे ये लग रहा था, जो अभी रा, राजनीतिक विशेषज्ञों से मेरी बातचीत हुई और पत्रकारों से मेरी उत्तराखंड के बात हुई है, उनका ये मानना है कि यशपाल आर्य को ये लगने लगा था कि अगर वो बाजपुर से इस बार BJP के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे तो हार जाएंगे, और इसी वजह से उन्होंने स्विच कर लिया पार्टी को। जबकि स्विच करने की आदत इनकी पुरानी है। 2017 में जब विधानसभा चुनाव हुए थे तो भी ये मिनिस्टर थे यशपाल आर्य। यशपाल आर्य उस समय राजस्व मंत्री थे कांग्रेस की सरकार में, और उस समय इनकी हरीश रावत से नहीं बनती थी। और हरीश रावत से ये कह रहे थे कि मेरे बेटे संजीव आर्य को भी आपको टिकट देना पड़ेगा इस बार, और इस बात को लेकर कांग्रेस तैयार नहीं हो रही थी। इसी वजह से इन्होंने BJP से बात कर ली थी 2017 में और कांग्रेस छोड़कर चले गए थे BJP में।
और BJP में देखिए कितने लकी साबित हुए कि बाजपुर से खुद भी जीत गए, नैनीताल से अपने बेटे संजीव आर्य को भी विधायक बनवा लिया और इसमें पाँच साल से लगातार मंत्री पद भी इंजॉय कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल वो Transport Minister थे जब उन्होंने सोमवार को इस्तीफा दिया सुबह के समय। राहुल गांधी से मुलाकात करवाई हरीश रावत ने उनकी। राहुल गांधी ने यशपाल आर्य से पूछा भी कि भाई यशपाल जी, आप बताइए BJP में और कांग्रेस में क्या फ़र्क है? तो देखिए कितना बड़ा जवाब यशपाल आर्य ने दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के भीतर इनर डेमोक्रेसी है, मतलब अंदरूनी लोकतंत्र है, जबकि BJP में ऐसा नहीं है, वहाँ ऊपर से फैसले थोपे जाते हैं। जबकि नेशनल लेवल पर तो सब लोग यही चर्चा कर रहे हैं कि BJP जैसा डिसिप्लिन कांग्रेस में क्यों नहीं है। खुद खुद कांग्रेस के ग्रुप 23 के जो नेता हैं वो ये कहते फिर रहे हैं कि देखिए यहाँ पर जो पार्टी के भीतर है वो लोकतंत्र नहीं है, सीडब्ल्यूसी का जो है चुनाव नहीं हो रहा है, अध्यक्ष नहीं है पार्टी के पास, नियमित रूप से पार्टी की गतिविधियां नहीं चल रही हैं, पार्टी के फैसले कौन ले रहा है ये नहीं पता चल रहा है। और यशपाल आर्य ये कह रहे हैं कि साहब इनर डेमोक्रेसी BJP से ज़्यादा कांग्रेस में है, तो ये हास्यास्पद है। और मुझे लगता है कि राहुल गांधी को इस डायलॉग को सुनने के बाद हंसी आनी चाहिए थी, जो शायद उन्हें आई नहीं, या फिर हरीश रावत ने उनका ब्रेन वॉश कर दिया है। हरीश रावत इस समय कोशिश ये कर रहे हैं कि उन्हें सीएम फेस के रूप में प्रोजेक्ट किया जाए, जो जिसके चांसेस बहुत कम इस बार लग रहे हैं। और पंजाब का जो मामला हुआ जिसमें चन्नी सीएम बने हैं, नवजोत सिंह सिद्धू और अमरिंदर का झगड़ा चला, उसमें हरीश रावत ने बड़ी भूमिका निभाई, लगातार एक्टिव रहे। हालांकि वो बीच में परेशान भी हो गए थे कि यार मैं उत्तराखंड पे फोकस करना चाहता हूँ, मुझे पंजाब से मुक्ति दे दो। लेकिन राहुल गांधी ने कहा कि नहीं, आपको ये सर पूरा मामला सेटल कराना है रावत जी, उसके बाद ही आपको जाना है। और हरीश रावत ने कमोबेश तरीके से इस मामले को सेटल कराया भी है, जब चन्नी को बनवा दिया सीएम पंजाब का, बाकी सारी चीज़ें सेट हो गई। तो अब इस पंजाब के प्रकरण से, चूँकि पंजाब के प्रभारी थे हरीश रावत, पंजाब के प्रकरण की वजह से गांधी फैमिली के नज़दीक आए हैं और सोनिया गांधी को ऐसे बुढ़े दिग्गज पसंद हैं जो पार्टी को मनी कमा कर देते हैं, जैसे कि कमलनाथ या फिर दूसरे जो अशोक गहलोत राजस्थान के सीएम, और उन्हीं में उसी श्रेणी में हरीश रावत की भी मैं गिनती करता हूँ। और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में, हालांकि अभी राहुल गांधी क्या सोच रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले समय में सोनिया गांधी उन्हें कन्विंस कर लेंगी कि अगर हमें उत्तराखंड में वापसी करनी है तो हमें हरीश रावत की लीडरशिप में ही जाना होगा। और यही वजह है कि हरीश रावत ने एक मंत्री को तोड़कर, एक दलित फेस को तोड़कर ये साबित करने की कोशिश की है कि देखिए मैं आपके समर्थन में BJP के मंत्री को तोड़ लाया हूँ। और साथ ही साथ यशपाल आर्य ने ये भी कहा है कांग्रेस ज्वाइन करते हुए कि इस बार उन्हें पूरी उम्मीद है कि एब्सोल्यूट मेजोरिटी के साथ कांग्रेस की सरकार यहाँ पर बनने जा रही है। और उन्हें ये लग रहा है कि यार चलिए बहुत बढ़िया बात है, और अगर कांग्रेस की सरकार बनती है तो अच्छी बात है। अगर देखिए BJP का मंत्री कह रहा है कि कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है और वो कांग्रेस ज्वाइन कर रहा है, तो इसके कहीं ना कहीं से तो अच्छे मैसेज जाएंगे ही। तो इससे दो काम हो गए, एक तो कांग्रेस में एक BJP के दो बड़े नेता एंटर कर गए, दो वर्तमान एमएलए पहुंच गए, एक तो मंत्री हैं और दूसरे हरीश रावत को पार्टी के सामने ये दिखाने का एक मौका मिल गया कि देख लीजिए मैं इनको वापस ले आया हूँ पार्टी में। जबकि 2017 के चुनाव से पहले हरीश रावत से नाराज़ होकर ही यशपाल आर्य BJP में गए थे। तो यशपाल आर्य को लेकर अभी फ़िलहाल तो यही मैसेज है कि वो अपनी सीट, बाजपुर की सीट बचाने के लिए ही BJP से कांग्रेस में आए हैं। अब बहरहाल वो अपनी सीट तो बचा लेंगे, लेकिन क्या यशपाल आर्य को दलित फेस के रूप में प्रोजेक्ट करके BJP कुछ, कांग्रेस कुछ कर पाएगी वहाँ पर? यशपाल आर्य अभी सीएम के लिए भी उनका नाम चला था जब पुष्कर सिंह धामी बने थे, हरीश वो उनसे पहले जो तीरथ सिंह रावत जब चेंज हुए थे तो उसके बाद तीरथ सिंह रावत के हटने के बाद यशपाल आर्य का भी नाम चला था। और यशपाल आर्य के शायद मन में यही खुन्नस रही होगी कि यार मैं इतना पुराना नेता हूँ, मुझे तो बनाया नहीं सीएम, और ये कल का लौंडा जो है पुष्कर सिंह धामी, इसको सीएम बना दिया गया। शायद इसी वजह से उनकी नाराज़गी थी। पुष्कर सिंह धामी उनकी नाराज़गी को परख भी रहे थे, समझ भी रहे थे और सुनने में आया कि पिछले दिनों वो ब्रेकफास्ट पर भी गए थे यशपाल आर्य के घर पर और उन्हें मनाने की भी कोशिश की थी, लेकिन यशपाल आर्य माने नहीं। मुझे लगता है कि शायद वो राहुल गांधी से चुपके से कहीं ये ना कह दें कि सर मुझे सीएम फेस के लिए आप प्रोजेक्ट कर दें और देखिए आपको कितनी शानदार जीत उत्तराखंड में आपको मैं दिलवाता हूँ, क्योंकि उत्तराखंड में दलित वोट बैंक काफ़ी भारी संख्या में हर सीट पर मौजूद है। तो कहीं ऐसा ना हो कि हरीश रावत जिसे लाए हैं कल को हरीश रावत के लिए ही मुसीबत बन जाए। बहरहाल उत्तराखंड की राजनीति में बहुत कुछ होने जा रहा है और मेरे इस चैनल पर उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की राजनीति से जुड़े हुए वीडियोस फटाफट आ रहे हैं और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। आने वाले समय में इस पर मैं लाइव भी आऊँगा। और मेरा जो ये चैनल है Harsh Kumar, पुराना चैनल है, वैसे जो मेरे दूसरे चैनल हैं हर्ष की बात लाइव और ग्लोबल हर्ष, उन्हें भी आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि उन पर भी नेशनल पॉलिटिक्स, सोशल मीडिया, इन सब को लेकर वीडियोज़ आते रहते हैं। तो देखते रहिए मेरा ये चैनल Harsh Kumar. नमस्कार।